साथियों नमस्कार। आप जानते हैं कि RAJASTHAN में 25 नवंबर को चुनाव होने जा रहे हैं और जिसमें हमने अपनी विधानसभा के प्रत्याशी को चुनकर भेजना है और इसके लिए आपको ज़रूरी है कि आप मतदान करने जाएं। क्या आप यह जानते हैं कि आपका नाम मतदाता सूची में है? यदि ये नहीं जानते हैं तो सुने, आप अपने घर बैठे मतदाता सूची में अपना नाम ढूंढ सकते हैं। केवल फ़ोन पर आपने गूगल प्ले स्टोर में जाना है। गूगल प्ले स्टोर में जाकर सर्च करना है वी एच ए और वी एच ए लिखते ही आपके पास ये ऊपर वाला जो ऐप है ये आएगा। इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करके इसको इंस्टॉल करना है और अपने घर बैठे आप मतदाता सूची में अपना नाम ढूंढ सकते हैं और वो भी अपने मोबाइल की सहायता से। जैसे ही ऐप इंस्टॉल हो जाता है आप इसे खोलेंगे। खोलने पर ये आपसे शर्तों के लिए कहे तो आप इसे यस कर दें और उसके बाद में देखें स्क्रीन आपके सामने होगी। आप यहाँ अपना नाम लिखकर इलेक्टोरल रोल सर्च करना चाहते हैं तो जैसे ही क्लिक करेंगे आपके पास ऑप्शन आ जाएगा और ऊपर के चार ऑप्शन देख रहे हैं, बार कोड से, क्यूआर कोड से और विवरण द्वारा और मतदाता पहचान पत्र द्वारा। आप किसी भी एक ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपना वोटर कार्ड LIST में नाम है या नहीं यह सर्च कर सकते हैं। साथियों, इसके साथ ही मैं आपको और बताना चाहूँ कि आप यह भी जान लें कि यदि आपका नाम दर्ज नहीं है, यदि आपका नाम दर्ज नहीं है तो भी अभी आप 27 अक्टूबर 2023 तक नाम VOTER LIST में पंजीकृत करा सकते हैं। आपने इसी ऐप पर क्लिक करना है और आप देख रहे हैं कि आपके सामने वोटर रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन है। आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये आपसे कुछ बातें पूछेगा और आपको रजिस्ट्रेशन के लिए इजाज़त देगा। इसी तरीके से आप और भी बहुत सारी चीज़ें जान सकते हैं। साथ में महत्वपूर्ण है कि आप यहाँ से कोई भी कंप्लेन दर्ज कराना चाहते हैं तो यहाँ से आप कंप्लेन भी दर्ज करा सकते हैं। आप समझते हैं कि इस ऐप की कितनी महत्वपूर्ण भूमिका रहेगी, तो मैं आपसे आग्रह करता हूं कि मुख्य निर्वाचन अधिकारी निर्वाचन विभाग RAJASTHAN के आग्रह को समझें, इसकी महत्वता को समझें और अपना नाम जरूर सर्च करें और इसके साथ-साथ जागरूक मतदाता की भूमिका निभाते हुए 25 नवंबर 2023 को आप अपने बूथ पर जाकर।